हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपके अपने YouTube channel RKM tech info पर आप सभी साथियों का तहे दिल से हार्दिक स्वागत। साथियों, इस वीडियो में बात करने वाले दस्तावेज सत्यापन के बारे में, जो आपने थंबनेल में देख भी रखा है। साथियों, इसमें आप आरपीएससी, RSMSSB यानी राजस्थान लोक सेवा आयोग व राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड या राजस्थान के किसी विभाग द्वारा भर्ती के लिए दस्तावेज सत्यापन करवाए जाते हैं, उसके लिए कौन-कौन से अति महत्वपूर्ण दस्तावेज होते हैं, जो आपको समस्त भर्तियों के मुख्यतः कौन-कौन से दस्तावेज की आवश्यकता होती है, उनके बारे में इस वीडियो में बताया जाएगा। साथ ही यदि कोई दस्तावेज आपके पास नहीं है तो वो कैसे बनवाए और दस्तावेज में दोस्तों किसी प्रकार की त्रुटि हो तो उसको कैसे सुधार करें या उसका कौन सा अल्टरनेट ऑप्शन है, इन सब के बारे में दोस्तों एक एक करके आपको बताया जाएगा। इसलिए आप अंत तक हमारे साथ बने रहे और भर्ती परीक्षाओं की जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़े रहे। आपको समस्त भर्तियों की जानकारी यहाँ पर मिलती रहेगी। चलो शुरू करते हैं इस वीडियो को। साथियों, किसी भी भर्ती परीक्षा के रिजल्ट के बाद उसके दस्तावेज सत्यापन के लिए संबंधित विभाग द्वारा टाइम शेड्यूल जारी किया जाता है, जिसमें अभ्यर्थियों को पहले सूचित कर दिया जाता है कि कौन-कौन से दस्तावेज आपको चाहिए। लेकिन फिर भी कई अभ्यर्थी असमंजस्य की स्थिति में बने रहते हैं कि उनको कौन-कौन से दस्तावेज आवश्यक होंगे और दस्तावेज किस प्रकार से तैयार करके रखने हैं। तो दोस्तों, आप सबसे पहले दस्तावेज सत्यापन के लिए जिस भर्ती के लिए जो क्वालिफिकेशन रखी गई है वह समस्त दस्तावेज आपके पास होने चाहिए। उसमें दोस्तों शैक्षणिक योग्यता के दस्तावेज सबसे पहले आते हैं। आपने जो भी पढ़ा है दोस्तों, 10वीं से लेकर ग्रेजुएशन या ग्रेजुएशन के बाद कोई मास्टर डिग्री करी है तो वहाँ तक कि आपके पास संपूर्ण दस्तावेज आपके पास होने आवश्यक है। यदि कोई भर्ती 10वीं पास है या 12वीं पास है तो दोस्तों उसके लिए 10वीं 12वीं तक के दस्तावेज चाहिए। यदि यदि उस भर्ती में स्नातक या स्नातकोत्तर मांगा गया तो उससे संबंधित आपके पास शैक्षणिक योग्यता के दस्तावेज होना आवश्यक है। दोस्तों, आपको सबसे पहले दस्तावेज सत्यापन में आपकी 10वीं की मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए। कोई भी भर्ती हो 10वीं पास से ऊपर की, तो उसमें सबसे पहले आपको दस्तावेज सत्यापन के लिए 10वीं की मार्कशीट और उसमें आपकी जन्म तारीख अंकित होनी चाहिए, क्योंकि क्योंकि ट्वेल्थ की और ग्रेजुएशन की मार्कशीट में आपकी जन्म तारीख अंकित नहीं होती है, तो आपके पास 10वीं की अंक तालिका आवश्यक रूप से होनी चाहिए। अब साथियों, कई अभ्यर्थियों के मन में प्रश्न रहता है कि इसमें अंक तालिका कौन सी होती है और प्रमाण पत्र कौन सा होता है। साथियों, जो ऊपर का पोर्शन होता है वह प्रमाण पत्र होता है और नीचे जहां आपके मार्क्स दिए हुए होते हैं वह आपकी अंक तालिका होती है। यानी 10वीं और 12वीं में अंक तालिका और प्रमाण पत्र साथ ही होता है। 2000 से पहले दोस्तों जो 10वीं 12वीं के एग्जाम होते थे उनमें दोस्तों अलग-अलग प्रमाण पत्र और अंक तालिकाएँ अलग-अलग आती थी, लेकिन उन्नीस सौ अट्ठानवे दो हज़ार के बाद दोस्तों आपके प्रमाण पत्र और अंक तालिका एक साथ ही आती है। तो आप इसमें बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो। जो फोटो लगी हुई है वो प्रमाण पत्र होता है, नीचे नंबर दिए हुए होते हैं वह अंक तालिकाएँ होती है। इसके बाद दोस्तों 10वीं की मार्कशीट यानी आपके पास जिसमें आपकी जन्म तारीख भी अंकित होती है, इसलिए दस्तावेज सत्यापन के लिए सबसे पहले आपको 10वीं की अंक तालिका आपके पास होनी चाहिए।
इसके बाद नंबर दो, आपके दस्तावेज सत्यापन के लिए सीनियर सेकेंडरी की अंक तालिका और प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। तो बारहवीं पास के लिए दोस्तों सीनियर सेकेंडरी की अंक तालिका और प्रमाण पत्र एक ही होती है, यानी मार्कशीट और अंक तालिका एक ही होती है, तो इसमें किसी प्रकार कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आपके पास दसवीं की मार्कशीट के साथ उसके बाद आपके पास बारहवीं की अंक तालिका आपके पास होना आवश्यक है। इसके बाद किसी भर्ती में शैक्षणिक योग्यता इससे अधिक मांगी गई है, तो इसके बाद दोस्तों आपके पास फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर की अंक तालिकाएँ होनी चाहिए। जो आप इसमें दोस्तों कई अभ्यर्थी कंफ्यूज में रहते हैं कि उनके पास फाइनल की मार्कशीट और उसी में फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर के नंबर दिए गए हैं, तो क्या फाइनल की अंक तालिका ही मान्य होगी? तो दोस्तों मैं बताना चाहूँगा, आपने यदि फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर तीनों में आपने रेगुलर एजुकेशन लिया है तो आपके पास फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर की आपके पास अंक तालिकाएँ अलग अलग होनी चाहिए। यदि दोस्तों कोई से भी सेमेस्टर के यानी कोई से भी ईयर के आपके पास मार्कशीट या अंक तालिका नहीं है तो आप तुरंत प्रभाव से संबंधित यूनिवर्सिटी से बनवा ले, नहीं तो दोस्तों आपको भर्ती परीक्षा से बाहर किया जा सकता है। इसलिए दोस्तों आपको ग्रेजुएशन में प्रत्येक ईयर की सेमेस्टर के आपकी अंक तालिकाएँ होनी आवश्यक है। यदि नहीं होती है तो दोस्तों आपको दिक्कत हो सकती है, क्योंकि दस्तावेज सत्यापन के लिए अनिवार्य है। साथ ही ग्रेजुएशन कंप्लीट होने के बाद फाइनल आपकी अंक तालिका जारी की जाती है, वह फाइनल अंक तालिका होती है। उसके साथ ही दोस्तों आपकी डिग्री या सर्टिफिकेट जो आपने कोर्स किया है या डिग्री की है उसके डिग्री या सर्टिफिकेट संबंधित यूनिवर्सिटी द्वारा जारी किया जाता है, तो दोस्तों वह आपको ज़रूर निकलवा लेनी चाहिए। यदि दोस्तों आपके दस्तावेज सत्यापन के लिए यदि डिग्री नहीं है तो आप तुरंत प्रभाव से बनवाए। यदि दोस्तों यूनिवर्सिटी नहीं बना के दे रही है तो आप उसका प्रोविजनल सर्टिफिकेट होता है तो प्रोविजनल सर्टिफिकेट बनवा लें। प्रोविजनल डिग्री या सर्टिफिकेट के लिए आपको संबंधित यूनिवर्सिटी से संपर्क करना होगा, जिसकी दोस्तों मिनिमम कुछ फीस होती है। उसके बाद आपको दो से तीन दिन के अंदर आपको प्रोविजनल सर्टिफिकेट या निकाल कर दे दिया जाएगा, जो डिग्री की तरह ही काम करेगा। इसके बाद दोस्तों आपने यदि स्नातक कर रखा है यानी कोई मास्टर डिग्री कर रखी है तो उसका अंक तालिका आपके पास होनी आवश्यक है। और अंक तालिका के साथ ही आपको यदि उसकी डिग्री आपके पास नहीं है तो संबंधित यूनिवर्सिटी से संपर्क करके आप उसका प्रोविजनल सर्टिफिकेट बनवा लें। इस प्रकार दोस्तों आपकी एजुकेशन के समस्त दस्तावेज दसवीं से लेकर स्नातक तक या आपने पीएचडी कर रखी है वहाँ तक कि आपके पास यदि दस्तावेज होंगे तो आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी। अब दोस्तों इसमें शैक्षणिक योग्यता क्या मांगी गई है, यदि आपका ट्वेल्थ तक मांगी गई तो आप ट्वेल्थ तक के लगा सकते हैं, लेकिन दोस्तों उससे हायर एजुकेशन आपने ले रखी है तो उसके दस्तावेज भी आप लगा सकते हैं। साथ ही शैक्षणिक योग्यता के साथ ही आपको राजस्थान की समस्त भर्तियों के लिए कंप्यूटर की शैक्षणिक योग्यता भी अनिवार्य है, जिसमें तीन महीने का R S C I T certificate होता है। तो R S C I T जिन अभ्यर्थियों ने नहीं कर रखा है उनको तुरंत प्रभाव से R S C I T course करना चाहिए। आर एस सी I T भी एक अनिवार्य शैक्षणिक योग्यता है। तो दोस्तों किसी भी भर्ती का एग्जाम हो उसके दस्तावेज सत्यापन में आपको शैक्षणिक योग्यता के साथ कंप्यूटर में कम से कम आर एस सी I T का सर्टिफिकेट आपके पास होना आवश्यक है। यदि दोस्तों इससे उच्चतर आपके पास यदि कंप्यूटर डिग्री है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन न्यूनतम आपके पास आर एस सी I T का सर्टिफिकेट होना आवश्यक है।
अब इन समस्त दस्तावेजों के बाद दोस्तों अन्य दस्तावेजों में बहुत सारे दस्तावेज और सर्टिफिकेट होते हैं जो आपको बनाकर रखने होते हैं। इसमें दोस्तों सबसे पहले आपको शैक्षणिक योग्यता में जहाँ से आपने अंतिम शैक्षणिक योग्यता ली है वहाँ के संस्थान से आपको चरित्र प्रमाण पत्र आपके पास बनवाना होगा। यानी दोस्तों जिस शिक्षण संस्थान से आपने रेगुलर शैक्षणिक योग्यता प्राप्त की है और जो अंतिम शैक्षणिक योग्यता है वहाँ से आपको ये शैक्षणिक संस्थान का चरित्र प्रमाण पत्र आपको मिल जाएगा। इसलिए आपको कोई घबराने की आवश्यकता नहीं है। वहाँ जाइए और आप दोस्तों जिस भी यूनिवर्सिटी या कॉलेज से आपने पास आउट किया है वहाँ मिनिमम फीस के साथ आपको एक से दो दिन में ये चरित्र प्रमाण पत्र बनाकर दे दिया जाता है। इस प्रमाण पत्र के साथ ही दोस्तों दो राजपत्रित अधिकारियों द्वारा अलग अलग चरित्र प्रमाण पत्र बनवाना होता है, जो आप किसी भी गजेटेड अधिकारी से आप ये दो चरित्र प्रमाण पत्र बनवा सकते हैं, लेकिन दोनों चरित्र प्रमाण पत्र अलग अलग अधिकारी से सत्यापित होने चाहिए। इसके साथ ही दोस्तों अब आपके होता है मूल निवास प्रमाण पत्र। मूल निवास प्रमाण पत्र दोस्तों आप राजस्थान के मूल निवासी है तो आपके पास मूल निवास प्रमाण पत्र होना आवश्यक है। मूल निवास प्रमाण पत्र स्वयं अपने एस एस I D या अपने किसी नज़दीकी मित्र पर जाकर आप अप्लाई करके बनवा सकते हैं। दोस्तों मूल निवास प्रमाण पत्र एक बार ही बनता है, इसलिए दोस्तों मूल निवास प्रमाण पत्र आपके पास बना हुआ है तो किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है, और नहीं है तो दोस्तों आप तुरंत प्रभाव से बनवा लें। इसमें दोस्तों टीएसपी और नॉन टीएसपी का अलग अलग मूल निवास प्रमाण पत्र होता है। तो टीएसपी क्षेत्र का विशेष मूल निवास प्रमाण पत्र बनाया जाता है। मूल निवास के साथ ही दोस्तों अभ्यर्थी को जाति प्रमाण पत्र की आवश्यकता होती है। इसमें E W S, S C, S T, O B C जिस भी कैटेगरी से आप संबंध रखते हैं उसका आपके पास जाति प्रमाण पत्र होना आवश्यक है, क्योंकि जाति प्रमाण पत्र के आधार पर ही आपको जिस कैटेगरी में है उस कैटेगरी का फायदा मिलता है, अन्यथा नहीं मिल पाएगा। अतः आप जिस भी वर्ग से संबंध रखते हैं तो दोस्तों उसका जाति प्रमाण पत्र बनवा ले। जाति प्रमाण पत्र आप किसी भी नज़दीकी मित्र या अपने एस एस I D के माध्यम से आप स्वयं बना सकते हैं। और जाति प्रमाण पत्र में दोस्तों एस सी एस टी के लिए परमानेंट जाति प्रमाण पत्र होता है, उनको कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन कई कैटेगरी में दोस्तों उनकी वैधता छः महीने, एक साल या तीन साल की रहती है। तो दोस्तों आप जिस कैटेगरी से संबंध रखते हैं उस चीज़ का आप ध्यान रखें और उसी के अनुसार आपका जाति प्रमाण पत्र होना आवश्यक है। अब इसके बाद ही दोस्तों राजस्थान की समस्त भर्तियों के लिए बहुत सारे अन्य प्रमाण पत्र होते हैं, जिसमें विधवा कैटेगरी संबंध रखने वाले अभ्यर्थियों के लिए विधवा प्रमाण पत्र, परित्यागता के लिए परित्यागता यानी तलाक का सर्टिफिकेट। उसके बाद दोस्तों उत्कृष्ट खिलाड़ियों को जिस संबंध में आप जिस खेल से संबंध रखते हैं उसका आपके पास खिलाड़ी होने का स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट, दिव्यांगजन अभ्यर्थियों के लिए दिव्यांगजन का सर्टिफिकेट और भूतपूर्व सैनिकों के लिए आपका पीपीओ व भूतपूर्व सैनिक का प्रमाण पत्र और राजकीय कर्मचारी यानी जो अभ्यर्थी पहले से राजकीय सेवा में है और वह इस भर्ती के लिए आवेदन किए हैं और उनके दस्तावेज सत्यापन होना है, तो आप जिस संबंधित विभाग में कार्य कर रहे हैं वहाँ का एनओसी प्रमाण पत्र आपको बनाकर देना होगा, क्योंकि एनओसी प्रमाण पत्र के बिना आपके दस्तावेज सत्यापन नहीं होंगे और नहीं दोस्तों आपको जो पिछली सेवा में कार्य कर रहे हैं उसका लाभ मिल पाएगा।
इसके बाद भी दोस्तों कई अन्य प्रमाण पत्रों में सर्टिफिकेट भी बनवाए जाते हैं जो नोटरी से अटेस्टेड होते हैं, तो वह दस्तावेज सत्यापन के लिए जब ऑर्डर निकलता है उसमें दिया हुआ होता है कौन कौन से एफिडेविट बनवा कर लाने हैं और किसको नोटरी करवाना और किसको नहीं करवाना। साथियों इसके बाद राजस्थान की भर्तियों में आपकी हैंड रिटर्न हिंदी और इंग्लिश के लिए एक फॉर्मेट दिया गया है, वह आपको हिंदी और इंग्लिश में आपको अपने हैंड राइटिंग में लिखना है और उसको लगाना है। हैंड रिटर्न का फॉर्मेट आपको अपने एस एस ओ I D के माध्यम से रिक्रूटमेंट पोर्टल पे जाएंगे तो वहाँ पर दोस्तों आपको ये फॉर्मेट मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके और इसको भरकर लेकर जाए। या संबंधित विभाग द्वारा दस्तावेज सत्यापन करवाए जाते हैं तो उसमें फॉर्मेट दिया गया है, उसमें आपका ये हैंड रिटर्न आपके पास भरवाया जाएगा। साथ ही इसके बाद दस्तावेज सत्यापन से पहले आपके पास स्क्रूटनी यानी प्रतीक्षा फॉर्म भरपत्र भरवाया जाता है। तो इस Scrutiny Form में दोस्तों आपकी समस्त डिटेल ले ली जाती है, जिस जहाँ से आपने आवेदन किया था उससे लेकर दोस्तों समस्त शैक्षणिक योग्यता, समस्त प्रमाण पत्रों की डिटेल और सब चीज़ें इसमें अपडेट करवा ली जाती है। ये ऑनलाइन आपके दोस्तों दस्तावेज सत्यापन से पहले भरवाया जाता है और जिन अभ्यर्थियों किसी कारण नहीं भर पाए तो दोस्तों वह वहाँ अपने Scrutiny Form को डाउनलोड करके उसको आप वो विस्तृत रूप से भरना होगा। और जो जो प्रमाण पत्र आपने Scrutiny Form के साथ लगाए वह समस्त दस्तावेजों की दोस्तों ओरिजिनल कॉपी और उसकी दो दो प्रतिलिपि आपको साथ लेकर जानी होती है। साथ ही Scrutiny Form की आपको दो प्रति प्रिंट आउट लेकर रखना होगा। इसके बाद दोस्तों आपने जो भर्ती परीक्षा दी है उसके आपके पास प्रवेश पत्र होगा वो, और आपने जो आवेदन किया था वो आवेदन फॉर्म आपके पास होना आवश्यक है। इसके साथ ही दोस्तों दस्तावेज सत्यापन के लिए आपको पुलिस चरित्र प्रमाण पत्र, पुलिस चरित्र प्रमाण पत्र के साथ आपको अपने आइडेंटिफाई के लिए आपका कोई परिचय पत्र आपके पास होना चाहिए। आजकल दोस्तों सबसे ज़्यादा आधार कार्ड प्रचलित है और आधार कार्ड ही मांगते हैं, तो आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए और आधार कार्ड में आपके नवीनतम तीन साल से पुरानी फ़ोटो नहीं होनी चाहिए और उस पर जन्म तारीख अंकित होनी आवश्यक है। दस्तावेज सत्यापन के लिए दोस्तों जो आपके डॉक्यूमेंट्स में वही सारी डिटेल्स सही आपके जनाधार में होनी चाहिए, यानी दोनों में मिसमैच नहीं होना चाहिए। बिल्कुल आपकी सेम डिटेल सारे दस्तावेजों में आपके नाम, पिताजी का नाम, मदर नेम, जन्म तारीख, ये सब सेम होनी चाहिए। यदि दोस्तों किसी प्रकार का आपके दस्तावेज सत्यापन में इस प्रकार त्रुटि पाई जाती है तो आपके लिए परेशानी हो सकती है। यदि आपके दस्तावेज सत्यापन दसवीं से लेकर आप, आपने जो भी सेक्शन की योग्यता प्राप्त कर रखी है उन सब दस्तावेजों में आपकी सेम डिटेल होना आवश्यक है। यदि दोस्तों कोई माइनर प्रॉब्लम है तो उसका दोस्तों आपको एफिडेविट बनाया जा सकता है, लेकिन ज़्यादा कोई इस प्रकार की दिक्कत हो आपको उस दस्तावेज को सही करवा ले। आजकल दोस्तों बहुत आसान है, यदि आपके बोर्ड के किसी एग्जाम में चाहे बारहवीं या दसवीं में है तो वह आप संबंधित बोर्ड में जाकर आपने डिटेल सही करवाए। और यदि दोस्तों आपकी यूनिवर्सिटी से संबंधित है, यानी स्नातक या स्नातकोत्तर की डिग्री में आपके किसी प्रकार की प्रॉब्लम है तो दोस्तों आप वहाँ आप संबंधित यूनिवर्सिटी से सही करवाएं। इसलिए दोस्तों आपके समस्त दस्तावेजों में आपका सारा विवरण सही होना चाहिए। किसी प्रकार की दिक्कत हो तो तुरंत उसको चेंज करवाएं, जिससे आपको आगे दस्तावेज सत्यापन में किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो। इस प्रकार दोस्तों दस्तावेज सत्यापन के लिए आपको समस्त भर्तियों के लिए कौन कौन से मुख्यतः दस्तावेजों की आवश्यकता होती है और दस्तावेज सत्यापन कैसे बनवाए जाते हैं, इन सब के बारे में दोस्तों आपको विस्तृत रूप से बता दिया है। इसमें दोस्तों आप किसी प्रकार का कोई भी डाउट हो तो तुरंत आप कमेंट करके बताएं, आपको उसका समाधान बताया जाएगा। और साथ ही वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इसी के साथ दस्तावेज सत्यापन जो भी भर्ती परीक्षा होगी उसके बारे में दोस्तों आपको अपडेट हमारे यूट्यूब चैनल टेलीग्राम ग्रुप पर मिलती रहेगी। इस प्रकार दोस्तों आपको समस्त भर्तियों के संबंध में नवीनतम ताज़ा अपडेट के लिए हमारे यूट्यूब चैनल और टेलीग्राम ग्रुप RKM TECH INFO को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको समस्त भर्तियों की संपूर्ण सटीक जानकारी मिलेगी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।